अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे बहुत ही डिलीशियस Daal fry. ये बिल्कुल restaurant style जैसा बनेगा। उम्मीद करती हूँ आप सबको पसंद आएगी। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। यहाँ मैंने 200 मूंग का दाल लिया है, उसमें नमक और हल्दी डाल के हम इसे बॉईल कर लेंगे। जब तक हमारा दाल बॉईल होता है हम मसाला तैयार कर लेते हैं Daal fry के लिए। सबसे पहले हम टू टेबल स्पून ऑयल लेंगे, उसमें एक मीडियम साइज़ का प्याज डालेंगे बारीक काटा हुआ, थिनली स्लाइस कर लिया है मैंने इसे। हमें इसे सॉफ्ट होने तक फ्राई करना है। देखिए ये सॉफ्ट हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे half tablespoon ginger garlic paste. ये पेस्ट ऐड करने के बाद हम इसे वन मिनट तक सौटे कर लेंगे ताकि इसकी कच्ची स्मेल चली जाए। मैंने एक मिनट सौटे कर लिया। अब हम इसमें डालेंगे one teaspoon coriander powder, one teaspoon ज़ीरा powder, half teaspoon chilli powder, one fourth teaspoon turmeric powder और हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर और थोड़ा सा सॉल्ट। सॉल्ट हिसाब से ही डालें क्योंकि हमने पहले ही दाल में डाला है। अब हम इसे थोड़ा भून लेंगे। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे ताकि हमारा मसाला जल ना जाए। पानी ऐड करके हम इसे थोड़ा भूनेंगे। इसे लो फ्लेम में हमें भूनना है जब तक इसका कलर चेंज ना हो जाए और इसमें से तेल ना ऊज़ आउट होने लगे। हमें इसे भूनते रहना है। देखिए तेल ऊज़ आउट होने लगा है, मसाले का कलर भी चेंज हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे एक मीडियम साइज़ का टमाटर। मैंने बहुत ही बारीक काटा है इसे ताकि ये जल्दी गल जाए। इसे मसाले में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे मिक्स कर मिक्स करके हम ढककर दो मिनट तक लो फ्लेम में पका लेंगे। दो मिनट हो गए, लिड निकाल देते हैं। देखिए हमारा टमाटर सॉफ्ट हो गया है। इसे हल्का हल्का हम स्पून से बीट कर लेंगे। इस तरह से बीट कर लेंगे स्पून से। देखिए पूरा डिज़ोल्व होने लगा है ये। अब हम इसे ढककर और दो मिनट तक पका लेंगे। थोड़ा पानी के टमाटर में उसे सूख जाने तक। दो मिनट हो गए, मैंने लिड निकाल दिया। ये देखिए टमाटर का पानी बिल्कुल सूख चुका है और टमाटर पूरी तरह से मसाले में घुल गया है। सिर्फ स्किन दिख रहा होगा आपको उसका। हमारा मसाला बिल्कुल रेडी है। अब हम इसमें दाल ऐड कर देंगे। ये दाल को मैंने बॉईल किया बट मैंने मैश नहीं किया क्योंकि Daal fry में दाल थोड़ा खड़ा खड़ा दिखे तो अच्छा लगता है। देखिए दाल को कम्प्लीटली मैश नहीं किया मैंने। दाल आपको दानेदारी दिख रहा होगा। उसके बाद हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है।
जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए तो कंसिस्टेंसी दाल की चेक कर लेंगे। यहाँ बहुत गाढ़ी है दाल तो थोड़ा पानी ऐड कर देते हैं। मैंने पानी ऐड कर दिया। देखिए अभी दाल की कंसिस्टेंसी बिल्कुल सही है। अगर आप चाहे तो और भी पतली कर सकते हैं, बट Daal fry में थोड़ा दाल गाढ़ी हो तो टेस्ट अच्छा आता है। अब हम इसे ढककर बॉयल आने तक पका लेंगे। देखिए बॉयल आ गया है। दाल हमारा बिल्कुल अब रेडी है। अब हम फ्लेम को बंद कर देंगे और तड़का तैयार कर लेंगे। तड़के के लिए हमें चाहिए एक टेबलस्पून घी। उसमें डालेंगे तीन क्लव्स गार्लिक चॉप किया हुआ, चार सूखी मिर्च और आधा टीस्पून ज़ीरा और दो पिंच हम हींग डालेंगे। हाफ टी स्पून कश, कश्मीरी चिली पाउडर। इसे थोड़ा भून लेंगे घी में अच्छे से। देखिए हमारा तड़का बिल्कुल अब रेडी है। हमने दाल सर्व कर लिया है यहाँ पे। हम तड़का लगा देंगे दाल पे। ये दाल खाने में बहुत ही TASTY लगता है। आप इसे चाहे चावल के साथ खाएं या रोटी के साथ, दोनों में ही ये बहुत अच्छा लगता है खाने में। इसे ज़रूर ट्राई करें घर पे और मुझे बताएं आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। अल्लाह हाफिज़।